ये है कमलम जिसे अंग्रेजी में हम ड्रागन फ्रूट कहते हैं पर गुजरात सरकार ने इसका नाम बदल कर कमलम रख दिया है ऐसा इसलिए क्यूंकि CM विजे रुपानी को ये अमरीकी नाम पसंद नहीं है और इसके आकार को देखते हुए यानि इसके फल की पतियों और नोको को देखते हुए उन्हें कमल के फूल की यादा जाती है ड्रागन फ्रूट कैक्टिस प्रजादी का एक ऐसा फल है जो देखने में जितना ही अट्राक्टिव खाने में उतना ही स्वादिश्ट और इसके फायदे तो क्या ही कहने ड्रागन फ्रूट हमारे शरीर के लिए बहुत फायदे मन है अब इसके फायदे को देखते हुए दुनिया भर में इसके डिवान भी बढ़ गई है और गुजरात में भी इसके खेती बढ़ रहे है तो चलिए आज आपको मिलवाते हैं गुजरात के भावन नगर के रहने वाले रमेश भाई से जो किसान है और ड्रागन फ्रूट की खेती कर रहे हैं और इससे वे सालाना साढ़े तीन लाक रुपे की कमाई भी कर रहे हैं रमेश भाई मकवाना ने सोशल मीडिया की मदद से ड्रागन फ्रूट की खेती सीखी है उन्होंने अपनी चार बिगा जमीन में 740 पोल खड़े कर ड्रागन फ्रूट के पौधे लगा है हर पौधे की बीच 7 फूट का अंतर रखा है रमेश भाई ये ड्रागन फ्रूट के पौधे सीधा जामनगर से लिकर आये थे एक पौधे की कीमत थी 48 रुपे उनका कहना है कि ड्रागन फ्रूट की खेती में शुरुवात में खर्च थोड़ा जादा है लेकिन बाद में इससे लंबे समय तक अच्छी कमाई की जा सकती है एक बीगा जमीन के हिसाब से 1 लाग तक का खड़ जा जाता है और एक ड्रागन फ्रूट का पौधा करी 15 महीने के बाद फल देना शुरू कर देता है बिते दो साल से ड्रागन फ्रूट की खेती कर रहे रमेश भाई बताते हैं कि एक सीजन में 3600 किलोग्राम फल का प्रोड़क्शन होता है और ये 1500-500 रुपे क किलो की कीमत से भी विखता है अब वेसे गुजरात के बाहर में भी वेशने लगे हैं आपको बता दे कि एक बाद ड्रागन फ्रूट की खेती में इंवेस्ट करने के बाद ये 25 सालों तक फल देता रहता है बस इसकी देख रेक थोड़ी अच्छी होनी चाहिए तो अगर आ इसे लगाने से पहले आपको इसके लिए एक 6 फूट लंबी RCC लगाने होंगे हर पौधे की बीच कम से कम 6 फूट की दूरी रखने होंगी और इसकी सिचाय में भी जादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है ड्रागन फ्रूट का एक पौधा बाजार में 60 रुपे से ल 300 ग्राम तक का हो जाता है तो फिर देख किस बात की अगर खेती के मामले में लाइफ टाइब इंवेस्टमेंट चाते हैं अगर चाते हैं कि कम खर्च में जादा दिन तक कमाई की जा सके तो फिर ड्रागन फ्रूट की खेती से अच्छा कोई आप्शन आपको नहीं मिलेगा और इसे और भी वीडियोस के लिए देखते रहें और जुड़े रहें दैनिक भासकरा आपके साथ